असलाम अलेकूं मैं इस वक मौझूद हूँ पाकिसान वर्सिस अफगानिस्तान प्राक्टिस मैं जारी है ब्रिस्टल में सबसे पहले बात करने जाओंगो अफगानिस्तान टीम वर्ल्लकप तक पहुंची कैसे वर्लकप कौलिफाइज हुए थे 2018 में 10 टीम में अब हम बात करते हैं इनकी स्ट्रेंद क्या है अच्छा कैप्टन इन्हों ने रिप्लेस कर दिये असघरवान जिनकी कैप्टनजी में ये लोग वर्ल्ल कौलिफाइज जीत कर यहां तक मौचे उनको रिप्लेस कर दिये गुलबदीन नायब है उनको लेकर आया है जो कि दूसरे बॉलर है मुझीब और रह्मान जो कि इनीशियल ओवर्स करते हैं शुरू के 10 ओवर में दुनिया के सबसे बैस बॉलर है जिनका एकॉनमी रेट 3.5 है क्या कमाल की बॉलिंग करते हैं ये दोनों वही प्लेयर्स हैं जो के वल्ल कप कॉलिफाइज में 17-17 विकेट ल प्लेयर्स जिन्होंने वेस्टन डीज के खिलास वर्ल कप कॉलिफाइज में 100 मारे थे अगर हम रिसेंटी चेक करें तो स्कॉट्लेंड के खिलाफ अभी पिछले हफ्ते मैच किलकर आ रहे हैं दो एक जीते और एक हारे थे जो जीते थे 100 से उपर के मार्जन से जीते और हार देते 72 रन से उसमें शेजाद ने सौ किये थे रहमत चाह क्लास प्लेयर है रहमत चाह बहुत चाह केलते हैं और और अगर हम हजरत रजाज़ई इन्होंने 162 बनाये थे आरलेंड के खिलाफ इंडिया में टूर हो था आरलेंड और अफगानिस्तान का जिसमें अफगानिस्त इंडिया में उस टाइम जो कोश थे वेस्ट इंडिस के वो थे फिल साइमन जो के बहुत पुराने वेस्ट इंडिस के और खत्रे की घंटी यह है कि अब जो अफगानिस्तान की साइड है उसके भी कोश फिल साइमन है क्या फिल साइमन अफगानिस्तान को टाइटल जिता सक करेंगे के नहीं अफगानिस्तान की साइड बहुत अच्छी है लेकिन जो लैक कर रहें इनके पास कोई ठीका तेज बॉलर नहीं है हां हामिद हसन की वापसी हुई है तीन साल बात लेकिन मेरे खाल से वह इतने जाद अफेक्टिव नहीं होगा नाइब जो इनके कप्तान है इन्होंने स्कॉटनेंट के खिलाव छे आउट करके भी आ रहे हैं तो क्या वो छे आउट वर्ल्लकप के लिए कारामद होंगे के नहीं प्लीज कीप क्यून टूनमान इब्राहीम और आपको बहुत सारी अपडेट देता रहूंगा मैं वर्ल्लकप थैंकी सो मच